हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके लिए इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा है। देखिए बनाने में ये बिल्कुल आसान है। देखने में ऐसे लगता है कि थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन बिल्कुल मुश्किल नहीं है। बहुत ही आसान पैटर्न है। और अगर आप ये बॉर्डर बनाना चाहते हो तो इस बॉर्डर की वीडियो पहले मेरे चैनल पर है, आप इस बॉर्डर को भी बना सकते हैं। आज बात करेंगे इस design के बारे में। इस design को आप Ladies के, gents के या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आप कैप वगैरह, Socks वगैरह में, ग्लव्स में, है ना, किसी भी चीज़ में इसे डाल सकते हैं। बनाने में भी बहुत आसान है। फुल बाजू cardigan बनाइए या फिर आप jacket बना रहे हैं उसमें भी डाल सकते हैं। ठीक है, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल लीजिए, हर एक में ये बहुत अच्छे से जाएगा। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो बारह के मल्टीपल से। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये बारह फंदों में design बनकर आया है। तो वही बारह फंदे, बारह फंदे, बारह फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाना है। लास्ट में आपने चार फंदे एक्स्ट्रा डाल लेने हैं तो ये design अच्छे से सेट हो जाएगा। ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल से डालेंगे, फोर फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे, पैटर्न अच्छे से सेट हो जाएगा। सीधी तरफ से ये इस तरह से देखिए और उल्टी तरफ से ये बिल्कुल प्लेन उल्टी उल्टी रो ही बनती है। उल्टी तरफ से कोई design नहीं आएगा इसमें, सिंपल उल्टी सिलाइयाँ बनती हैं इस तरह से। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए देखिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, ट्वेंटी एट फंदे लिए हैं मैंने सिलाई में, अट्ठाईस फंदे। और फंदे लेने के बाद design की जो फर्स्ट रो है वो सीधी तरफ से स्टार्ट होगी। तो पहले फंदे को हमने उतार देना है, धागा अपनी तरफ करना है, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद अब इन दो फंदों पर हमने बबल बनाना है। तो बबल देख लीजिए कैसे बनाना है। ये एक, ये दो, इन दो फंदों को छोड़ेंगे, यहाँ पर बीच में इस तरह से ऐसे सिलाई को डालेंगे और यहाँ से एक लूप निकालेंगे। उस लूप को इस तरह से ऐसे सिलाई में वापस ले लेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए ये लूप और ये फंदा, इन दोनों को दो का एक कर देंगे उल्टा बनाते हुए। अब एक फंदा उल्टा इस तरह से, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब पूरी सिलाई में आपने इसी design को बार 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 रिपीट करते जाना है। दो फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदे सीधे बनाएंगे, फिर इन दो फंदों पर बबल बनाएंगे, फिर चार फंदे सीधे। अब फिर से एक बार इसी design को रिपीट करके दिखाऊंगी। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करूंगी, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब इन दो फंदों पर देखिए इस तरह से सिलाई को डालेंगे, सीधा बनाएंगे, वापस डालेंगे ऐसे सिलाई में लूप को, धागा अपनी तरफ करेंगे। यहाँ पर ये लूप और ये फंदे को दो का एक कर देंगे ऐसे उल्टा बनाते हुए, फिर एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं आपने सेम ऐसे ही डिज़ाइन को दोहराते हुए जाना है। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे जिनमें से दो फंदे तो उल्टे आएंगे और एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए डिज़ाइन की फर्स्ट रो हम पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब सेकंड रो बनानी है उल्टी तरफ से, जो पूरी हमारी उल्टी उल्टी ही बनेगी। देखिए इस फर्स्ट फंदे को हमने उतार दिया, उतारने के बाद ये पूरी सिलाई ऐसे ही उल्टी उल्टी बनाते जाएंगे। उल्टी तरफ से जितने भी डिज़ाइन में सिलाइयाँ डलेंगी वो सेम ऐसे ही उल्टी उल्टी ही डलेंगी। सीधी तरफ से ये डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ, ये पहले वाले दो फंदों को हम उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये चार फंदे पहले सीधे बनाए थे ना हमने, अब ये चार में से तीन फंदे सीधे बनेंगे। ये एक, ये दो, ये तीन। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद अब ये एक सीधा फंदा और एक फंदा इस बबल में से लेंगे। देखिए ऐसे इसमें ऐसे सिलाई डालते हुए देखिए, ठीक है, एक लूप निकाल लेंगे इस तरह से, ऐसे लूप बना ली, वापस डाल ली ऐसे सिलाई में। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद एक फंदा उल्टा। बबल बनाने का सेम वही तरीका है। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब दोबारा से हमने फिर से बबल बनाना है। यहाँ पर दो बबल बनेंगे। अब एक फंदा ये, एक ये, ये तो बबल वाला ही है, एक फंदा साथ वाला। इन दोनों में इस तरह से सिलाई डालेंगे, ठीक है। डालने के बाद ऐसे एक लूप बना लेंगे जिसे वापस लेंगे ऐसे सिलाई में। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर दो का एक कर देंगे, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इन्हीं फंदों को पूरी सिलाई में हमने बार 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 दोहराते जाना है। देखिए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, फिर बबल बनाएंगे, फिर से बबल बनाएंगे, तीन फंदे सीधे। अब फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करूंगी, ध्यान से देखिए। ये दो फंदे उल्टे बनाए, धागा दूसरी तरफ किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन।
ठीक है, अब ये एक सीधा फंदा, एक बबल वाला फंदा। अब यहाँ पर सिलाई को डालेंगे ऐसे, इन दोनों फंदों के ऊपर से ऐसे एक लूप बना लेंगे, जिसे वापस ऐसे सिलाई में लेके जाऊंगी, धागा अपनी तरफ करूंगी, ये लूप और एक फंदे को दो का एक कर देंगे, एक फंदा साथ में उल्टा बना लेंगे इस तरह से। ठीक है, अब फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये एक ये, यहाँ बीच में ऐसे सिलाई को डालूंगी, एक लूप बनाऊंगी, वापस लेके जाएंगे ऐसे सिलाई में, धागा अपनी तरफ करते हुए यहाँ पर पहले दो का एक करेंगे, फिर इसे भी दो का एक, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ करते हुए लास्ट में ये दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, इस तरह से। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की तीसरी सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब चौथी सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ से, जिसे पूरा हमने उल्टा उल्टा ही बना लेना है। देखिए फर्स्ट फंदे को उतारना है और ये पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना लेंगे। डिज़ाइन की पांचवी सिलाई सीधी तरफ से। फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा अपनी तरफ कीजिए, ये दो फंदे हम पहले वाले उल्टे बनाएंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब पहले हमने यहाँ पर तीन फंदे सीधे बनाए थे, इस रो में यहाँ पर दो फंदे सीधे बनेंगे। ठीक है, दो फंदे सीधे बनाने के बाद देखिए ये एक बबल वाला फंदा हो गया, एक साथ में ये सीधा फंदा, इन दोनों को छोड़ेंगे। देखिए यहाँ पर सिलाई डालेंगे इस तरह से, एक लूप बना लेंगे ऐसे ले गए सिलाई में, धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर पहले दो का एक करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, बीच में ये दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। ठीक है, दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब ये बबल वाला एक फंदा हो गया, एक फंदा सीधा। अब यहाँ पर ऐसे सिलाई डालते हुए यहाँ पर भी हमने एक बबल बना लेना है इस तरह से। वापस लेंगे लूप को, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो का एक कर लेंगे, एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ, ये एक, ये दो फंदे सीधे। ठीक है, अब देखिए इस रो में हमने क्या किया है, दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे सीधे बनाए, सीधा फंदा और ये बबल वाला एक फंदा अटैच करते हुए हमने एक बबल बना लिया, बीच में दो फंदे सीधे, फिर से एक बबल वाला फंदा और सीधा फंदा लेते हुए ये हमने दोबारा से बबल बनाया, दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए हमने ये फंदे बना लिए हैं। अब दोबारा से फिर से आपको इसी डिज़ाइन को रिपीट करके दिखाऊंगी। तो ये दो फंदे हम पहले उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब ये सीधा फंदा और ये बबल वाला फंदा ऐसे सिलाई को डालेंगे, ऐसे करते हुए निकाला, इसमें डाल लिया, धागा अपनी तरफ करेंगे, पहले यहाँ पर दो का एक किया, फिर से ये दो का एक। अब धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे सीधे। अब फिर से ये बबल वाला फंदा, सीधा फंदा, ऐसे सिलाई को डाला, निकाला लूप, वापस ले लिया ऐसे सिलाई में। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर दो का एक कर देंगे, फिर से एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए बबल बना लिया हमने। फिर धागा दूसरी तरफ, ये दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए देखिए ये दो डिज़ाइन बनकर हमारे कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, जिनमें से पहले दो फंदों को हमने उल्टा ही बना लेना है, फिर एक फंदे को सीधा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की पांचवी सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब छठी सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ से, जो सिंपल हमारी उल्टी उल्टी ही आएगी इस तरह से। अब सीधी तरफ से डिज़ाइन की सातवीं सिलाई है। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, दो फंदे पहले उल्टे बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब एक फंदा ये, एक ये बबल वाला हो गया। इन दोनों फंदों में ऐसे सिलाई को डालते हुए एक लूप बना लेंगे, वापस ऐसे ही सिलाई पर लेके जाएंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए दो का एक कर लेंगे। बबल बनाने का सेम वही मेथड है, उसी तरीके से हमने बबल को बनाते जाना है, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। अब ये एक बबल वाला फंदा रह गया और एक ये सीधा फंदा, इन दोनों में देखिए ऐसे सिलाई को डालते हुए बबल बना लेना है हमने। धागा अपनी तरफ, पहले लूप बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करते हुए एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से बबल बनाएंगे, चार फंदे सीधे, फिर से बबल बनाएंगे, एक फंदा सीधा। इन्हीं फंदों को पूरी सिलाई में बार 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 दोहराते जाएंगे। फिर से दोहराएंगे। देखिए धागा अपनी तरफ करते हुए ये पहले तो दो फंदे मैंने उल्टे बना लिए, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा मैंने सीधा बनाया। अब एक सीधा फंदा, एक बबल वाला फंदा, इस तरह से सिलाई डालते हुए बनाएंगे, वापस ले जाएंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ करते हुए पहले दो का एक कर लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बना लेंगे इस तरह से। धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। अब फिर से बबल बनाएंगे यहाँ पर उसी तरह से। देखिए ऐसे लूप बनाया, डाल लिया, फिर धागा अपनी तरफ करते हुए पहले दो का एक कर दिया, फिर एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। इसी तरह से जितने भी सिलाई पर फंदे हैं हम बनाते जाएंगे। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, जिनमें से दो फंदे ये उल्टे, एक फंदा सीधा। जो उल्टे फंदे हैं पूरे डिज़ाइन में सेम ऐसे ही उल्टे उल्टे चलते जाएंगे। ये डिज़ाइन में गैप देने के लिए फंदे हैं, ठीक है। अब उल्टी तरफ से आठवीं सिलाई हमारी पूरी उल्टी आएगी। रो नाइन सीधी तरफ़ से। इस फ़र्स्ट फंदे को पहले हमने उतारना है, धागा अपनी तरफ़ करना है, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। ये सीधा फंदा, ये बबल के साथ का एक फंदा, इन दोनों में इस तरह से सिलाई डालेंगे, एक लूप बना लेंगे ऐसे, ठीक है? इनके ऊपर से लूप बन जाएगा इस तरह से। धागा अपनी तरफ़ ही रखेंगे, दो का एक कर देंगे, फिर एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फंदे सीधे। छः फंदे सीधे बनाने के बाद अब ये बबल वाला फंदा और ये सीधा फंदा दोनों में ऐसे सिलाई डालते हुए एक लूप बनाएँगे, फिर लूप को ऐसे डाल देंगे, धागा अपनी तरफ़ करते हुए पहले यहाँ पर दो का एक करेंगे, फिर से ये एक फंदा उल्टा। अब देखिए नौवीं सिलाई में हमने क्या किया, दो फंदे उल्टे बनाए, फिर एक बबल बनाया, फिर छः फंदे सीधे, फिर से बबल बनाया। अब क्या करेंगे, दोबारा से डिज़ाइन को रिपीट करते हुए देखिए दो फंदे पहले उल्टे बनाएँगे, ठीक है, फिर धागा दूसरी तरफ़ कर लेंगे, फिर यहाँ पर बबल बनाएँगे इस तरह से। ऐसे सिलाई को डालते हुए एक लूप बना लेंगे, वापस लेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पहले यहाँ पर दो का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे। अब धागा दूसरी तरफ़ करते हुए छः फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब फिर से एक ये उल्टा फंदा, एक ये फंदा, दोनों में ऐसे सिलाई डालते हुए बबल बनाएँगे, वापस लेंगे ऐसे सिलाई में, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पहले यहाँ पर दो का एक करेंगे, अब ये एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए दो बार डिज़ाइन को बनाकर रिपीट करेंगे। फिर लास्ट में तीन फंदे हैं जिसमें से दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा बनाएँगे। अब उल्टी तरफ़ से डिज़ाइन की ये लास्ट रो है जो उल्टी ही बनेगी, ठीक है। उल्टी तरफ़ से पूरी रो उल्टी बनाकर कंप्लीट करने के बाद अब सीधी तरफ़ से फिर से हमने वैसे ही डिज़ाइन को एक बार बनाकर रिपीट करना है। डिज़ाइन को देखिए कैसे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, चार फंदे सीधे, बीच वाले दो फंदों पर डिज़ाइन बनाएँगे, फिर से चार फंदे सीधे, उन्हीं फंदों को बार बार दोहराते जाएँगे तो आपका इस तरह से beautiful design बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा friends design बनता है, बनाने में भी सुंदर है, देखने में भी आसान है, सॉरी बनाने में भी आसान है, देखने में भी सुंदर है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.